हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल लेसा टिप्स एंटेक्स में आप सबको स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूँ होजरी के कपड़े में जो सुराब हो जाता है तो उसको हम किस तरीके से मिनिटों में ठीक कर सकते हैं देखे फ्रेंड्स य यह काफे बड़ा होल है और यह देखे मैं आपको यह बहुत ही उनिक तरीका बतानी जा रही हूँ जिससे कि यह होल बहुत अच्छे तरीके से ढख जाएगा और दिखेगा भी नहीं है और फ्रेंड्स मैं आपसे एक बात और कहना चाहूंगी कि अगर आपके पास कोई यह देखे यह एक साइड से थोड़ा चमकदार है और एक तरफ से थोड़ा खोड़ारा सा है तो जो चमक वाली साइड है वो हमें इसके नीचे लगानी है यह देखे मैं भी आपको लगा करके देखूंगी देख सकते आप यह बहुत छोटे से टुगरे की हमें जरूरत है यह मैंने टीशवड को उल्टी तरफ से रख लिया है इसको यह देखे और इस तुराब को हमें आपस में थोड़ा मिलाना है ताकि थोड़ा सा मिलके अच्छे से से सैट हो जाए यह देखे इसको हम गोल कटिंग कर लेंगे यह देख सकते मैंने गोल कटिंग कर लिए चोटे से टुकड़े की हमें जरूरत है यह देखे और जो साइड हमारी थोड़ी चिकनी लग रही थी चमकदाल लग रही थी उस साइड को हम नीचे रखेंगे और खुरदरी साइड को हमें उपर रखना है यह देख सकते है fellow friends शोड़ा मिला रहीव हैं ताकि यह जादे बढ़ा ना दीखे और एक बात और में हाँ बताना चाहलंगे आपको जो यह пар़ा है जिस कलर कर का आपके पास कपड़ा हो तो इसN सब ós कलर का जी से यह white छलर है तो यह white के देख सकते हैं मैंने माण यह बुकर्म कर ले र dice न स्वा कर लिए और यह देख सकते है और पैसको ग्रम होना के लिए मैंने प्रेशा कहती हर इस खोल में दूबरा सा ठीक कर दो हैं और फिर हमेदे खोल पर यह अर्गान करके दो मिनिट के लिए एक्षा अच्छे से लगा देंगे यह देख सकते हैं यह कि अच्छे से इसको तो चिपका लेता है देख सकते हैं अगर जो वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक करिए और कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा और सब्सक्राइब करना मुद भूलिएगा अपने दोस्तों के साथ जरूर सेर करिएगा देख सकते हैं यह मैंने चिपका दिया है यह देखिए बहुत ज्यादा नहीं दिख रहा है जैसे पहले दिख रहा था देख सकते है आप इस बात का दिहान रखिए कि अगर जो वाइट कलर का कपड़ा ना हो तो आप उसी कलर का कलर कर ले तो बहुत बहतर रहेगा और यह देखिए यह वस होने के बाद में चुटे हमारा ढख चुका है वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक जरूर करिए का यह देखिए फ्रेंड्स